ओम शांती मुरुली का तारिक है 3-2-2020 मीटे बच्चे तुमारी फर्ज अदाई गर-गर में बाप का पईगाम देना कोई भी हालत में युक्ती रचकर बाप का परिचे हर एक को अवश्य दो प्रश्न तुम बच्चों को किस एक बात का शवक रहना चाहिए उत्तर जो नई नई पाइंट्स निकलती हैं उनको अपने पास नोट करने का शवक रहना चाहिए क्यूंकि इतनी सब पाइंट्स याद रहना मुश्किल है नोट्स लेकर फिर कोई को समझाना है ऐसे भी नहीं कि लिख कर फिर कापी पड़ी रहें जो बच्चे अच्छी रिती समझते हैं उन्हें नोट लेने का बहुत शवक रहता है गीत लाक जमाने वाले ओम शांती मीटे मीटे रुहानी बच्चों ने गीत सुना रुहानी बच्चे या अक्षर एक बाप ही कह सकते हैं रुहानी बाप पिगर कभी कोई किसी को रुहानी बच्चे कह नहीं सकते बच्चे जानते हैं, सब रूहों का येक ही बाप है, हम सब बाई बाई, गाते भी है ब्रदर हुट, फिर भी माया की प्रवेशता ऐसी होती है, जो परमात्मा को सर्वव्यापी कह देते हैं, तो फादर हो जाता है, रावन राज्ज, पुरानी दुनिया में ही होता है, नई दुनिया में राम राज्ज, अत्व इस पर ये राज्ज कहा जाता है, यहां समझने की बाते हैं, दो राज्ज जरूर हैं, इस पर ये राज्ज और असुरी राज्ज, नई दुनिया और पुरानी दुनिया, नई दुनिया जरूर बाप ही रचते होंगे, इस दुनिया में मनश, नई दुनिया और पुरानी दुनिया को भी नहीं समझते हैं, गोया कुछ नहीं जानते हैं, तुम भी नहीं जानते थे, बे समझते, नई सुक की दुनिया कौं स्तापन करता है, फिर पुरानी दुनिया में दुख क्यों होता है, स्वर्ग से नरक कैसे बनता है, या किस किसी को भी पता नहीं इन बातों को तो मनुशी जानेंगे ना देवताओं के चित्र भी है तो जरूर आदी सनातन देवी देवताओं का राज्चिता इस समय नहीं है यह प्रजा का प्रजा पर राज्च बाप बारत में ही आते हैं मनुश्यों को यह पता नहीं है की शिव बाबा बारत में आकर क्या करते हैं अपने दर्म को ही बूल गये हैं तुमको अब परिछे देना हैं त्रिमूर्ती और शिव बाप का ब्रह्मा देवता विष्णु देवता शंकर देवता कहा जाता हैं फिर कहते हैं, शिव परमात्माय नमा, तो तुम बच्चों को त्रिमूर्ती शिव का ही परिच्चय देना है। ऐसी ऐसी सर्विस करने हैं, कोई भी हालत में बाप का परिच्चय सबको मिले तो बाप से वर्सा ले लेवें। तुम जानते हूं, हम अभी वर्सा ले रहे हैं, और भी बहुतों को वर्सा दिलाना हैं, हमारे उपर फर्जदाई गर-गर में बाप का पईगाम देने की वास्तों में, मेसेंजर एक बाप ही है, बाप का परिचय बाप तुमको देते हैं, बाप अपना परिचय तुमको देते हैं, तुमको फिर अवरों को बाप का परिचय देना हैं, बाप की नौलिज देनी हैं, मुक्के हैं, त्रिमूर्ती शिव, इनका ही कोट ओफ आम्स बनाया हैं, गवर्मेंट इनका यतार्थ अर् का है सत्य मेव जयते इनका अर्थ तो निकलता नहीं या तो संस्कृत अक्षर है अब बाप तो है ही टृत वाँ जो समझाते हैं उससे तुमारी विजय होती है सारे विश्वु पर बाप कहते हैं मैं सच कहता हूं तुम इस पड़ाई से सच्चा सच्चा नारायन बन सकते हैं वो लोग क्या-क्या अर्थ निकालते हैं वाँ भी उनसे पूछना चाहिए बाबा तो अनेक प्रकार से समझाते हैं जहां जहां मेला लगता है वहां नदियों पर भी जाकर समझाओ पतित पावन गंगा तो हो नहीं सकती नदिया सागर से निकली वाँ तो पानी का सागर उ उनसे पानी की नदिया निकलती है ज्ञान सागर से ज्ञान की नदिया निकलेगे तुम माताओं में अब ज्ञान है गवमुक पर जाते हैं उनके मुक से पानी निकलता है समझते है यहां गंगा का जल है इतने पड़ेलिके मनिश समझते नहीं कि यहां गंगा जल कहां से न अब यहां तो है ज्ञान की बाते ऐसे नहीं कि अर्जुन ने बाण मारा और गंगा निकल आई कितना दूर दूर तीर्थ पर जाते हैं कहते हैं शंकर की जटाओं से गंगा निकली जिसमें स्नान करने से मनुष्य से परी बन जाते हैं मनुष्य से देवता बन जाते हैं यां भी परी मिसाल है अब तुम बच्चों को बाप का ही परिचय देना है इसलिए बाबा ने या चित्र बनवाये हैं त्रिमूर्थी शू के चित्र में सारी नालेज है सिर्फ उन्हों के त्रिमूर्थी के चित्र में नालेज देने वाला शू का चित्र नहीं है नालेज लेने वाले का चित्र है अभी तुम त्रिमूर्थी शू के चित्र पर समझाते हैं उपर है नालेज देने वाला ब्रह् इसको कहा जाता है इश्पर के दर्म के स्तापना की मिश्णरी या देवी देवता दर्म बहुत सुक देने वाला है तुम बच्चों को अपने सत्य दर्म की पहचान मिली तुम जानते हो हमको बगवान पढ़ाते हैं तुम कितना कुश होते हैं बाप कहते हैं तुम बच्चों की कुशी का पारावार नहीं होना चाहिए क्यूंकि तुमको पढ़ाने वाला स्वयम बगवान हैं बगवान तो निराकार शिव हैं ना की श्री कृष्टि बाप पैट समझाते हैं सर्व का सद्गती दाता एक है, सद्गती सत्यु को कहा जाता है, दुर्गती कल्यु को कहा जाता है, नई दुनिया को, नई पुरानी दुनिया को, पुरानी ही कहेंगे, मनिश समझते हैं, अभी दुनिया को पुराना होने में 40,000 वर्ष चाहिए, कितना मूँच पड़े हैं, सिवाई बाप के, इन बातों को कोई समझा ना सके, बाबा कहते हैं, मैं तुम बच्चों को, राज्जे बागी दे, बागी सब को, गर ले जाता हैं, जो मेरी मत पर चलते हैं, वहां देवता बन जाते हैं, इन बातों को तुम बच्चे ही जानते हैं, नया कोई क्या समझेगा तुम मालियों का कर्तव यह है, बगीच्छा लगाकर तैयार करना, बागवान तो डैरेक्षन देते हैं, ऐसे नहीं बाबा कोई नईयों से मिलकर ग्ण्यान देंगे या काम मालियों का है, समझो, बाबा कलकते में जाए, तो बच्चे समझेंगे, हम अपने आफिसर को, फलाने मित्र को बाबा के पास ले जाए, बाबा कहेंगे, मा तो समझेंगे कुछ भी नहीं, जैसे बुद्दु को सामने ले आकर बिटाएंगे, इसलिए बाबा कहते हैं, नई को कभी बाबा के सामने लाकर नहीं बिटाओ, नईयों को कभी बाबा के सा ना कि बागवान का माली का काम है बगीचे को लगाना बाप तो direction देते हैं ऐसे ऐसे करो इसलिए बाबा कभी नए से मिलता नहीं परंतु कहां मेहमान होकर गर में आते हैं तो कहते हैं दर्शन करे आप हम को क्यों नहीं मिलने देते हो शंकराचारी आधी पास कितने जाते हैं बड़ा मर्तबा है, पड़े लिके हैं, फिर भी जनम तो विकार से ही लेते हैं, ट्रस्टी लोग गद्धी पर कोई को भी बिटा देते हैं, सबकी मत अपनी अपनी हैं, बाप कुद आकर बच्छों को अपना परिच्छे देते हैं कि मैं कल्प कल्प इस पुराने तन में आता या भी अपने जनमों को नहीं जानते हैं, शास्त्रों में तो कल्प की आयू ही लाको वर्ष लगा दी हैं, मनिश तो इतने जनम ले नहीं सकते हैं, फिर जानवर आदी की भी योनिया मिलाकर चवरासी लाक बना दी हैं, मनिश तो जो सुनते हैं सब सत सत करते रहते हैं, शा कलकते में देवियों की बहुत शोबावान सुन्दर मुर्तिया बनाते हैं, सज्जाते हैं, फिर उनको डुबो देते हैं, यां भी गुडियों की पूझा करने वाले बेबीस ही टहरें, बिल्कुल इनोसेंट, तुम जानते हों, यां है नरक, स्वर्ग में तो अतह सुकता, अ कोई समय स्वर्गता अब नहीं है, नरक के बाद फिर जरूर स्वर्ग आएगा, इन बातों को भी तुम जानते हों, मनिश तो रिंचक भी नहीं जानते, तो नया कोई बाबा के सामने बैट क्या करेंगे, इसलिए माली चाहिए, जो पूरी परवरिश करें, यहां तो माली पी डेर के डेर चाहिए, मेडिकल कालेज में कोई नया जाकर बैटे तो समझेगा कुछ भी नहीं, यह नौलेज भी है नहीं, बाब कहते हैं, मैं आया हूं सबको पावन बनाने, मुझे याद करो तो पावन बन जाएंगे, इस समय सब है तमो प्रदान आत्माई, तब तो क कहा देते, आत्मा सो परमात्मा, सब में परमात्मा है, तो बाप तोड़े ही बैट, ऐसे से माता मारेगा, यह तो तुम मालियों का काम है, कांटों को फूल बनाना, तुम जानते हो बक्ती है रात, ग्ण्यान है दिब, गाया भी जाता है, ब्रह्मा का दिन, ब्रह्मा की रा जो पूछे कि इतने ब्रह्मा कुमार कुमारिया है, इनका ब्रह्मा कौन है, अरे प्रजापिता ब्रह्मा तो मशूर है, इन द्वारा ही ब्रह्मन दर्मस्तापन होता है, कहते भी है ब्रह्मन देवताई नमा, बाप तुम बच्चों को ब्रह्मन बनाए, फिर देवता बनाते जो नई नई पाइंट्स निकलती हैं, उनको अपने पास नोट करने का शवक बच्चों को रहना चाहिए जो बच्चे अच्छी रिती समझते हैं, उन्हें नोट्स लेने का बहुत शवक रहता है नोट्स लेना अच्छा है, क्योंकि इतनी सब पाइंट्स याद रहना मुश्किल है नोट्स लेकर फिर कोई को समझाना ऐसे नहीं कि लिखकर फिर कापी पड़ी रहे नई नई पाइंट्स मिलती रहती हैं, तो पुराने पाइंट्स की कापिया पड़ी रहती है स्कूल में भी पढ़ते जाएंगे पहले दर्जे वाली किताब पढ़ी रहती है जब तुम समझाते हो तो पिचाडी में या समझावों की मन मनाबव बाप को और सुष्टी चक्र को याद कर मुख्ये बात है मन मनाबव मामेकम याद कर इसको ही योग अगनी कहा जाता है बगवान है ज्ञान का सागर मनश है शास्त्रों के सागर बाप कोई शास्त्र नहीं सुनाते है वाँ भी शास्त्र सुनाये तो बाकी बगवान और मनश में फरक्या रहा बाप कहते हैं इन बक्ती मार्ग के शास्त्रों का सार मैं तुमको समझाता हूँ, वहां मुरली बजाने वाले सर्प को पकड़ते हैं तो उसके दांत निकाल देते हैं, बाप भी विश्पिलाना तुमसे चुड़ा देते हैं, इसी विश्पिलाना तुमसे चुड़ा देते हैं, इसी विश् ग्ञ्यान चिता पर बैटे से तुम विश्व के मालिक जगट जीत बन जाते अच्छा, मीटे मीटे सिखिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्टे हम रुहानी बच्छों की रुहानी बापतादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग नमस्ते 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 दारणा के लिए मुख्य सार First point सदा कुशी रहे की हम सत्धर्म की स्तापना के निमित है स्वयम बगवान हमें पढाते है हमारा देवी देवता दर्म बहुत सुक देने वाला है सेकेंड पाइंट माली बन कांटों को फूल बनाने की सेवा करने पूरी परवरिश कर फिर बाप के सामने लाना है मेहनत करनी वरदान हर शक्ती को कारी में लगा कर रुद्धी करने वाले स्रेष्ट दन्वान वां समझदार बवा समझदार बच्चे हर शक्ती को कारी में लगाने की विदी जानते है जो जितना शक्तियों को कारी में लगाते है उतना उनकी वां शक्तियां रुद्धी को प्राप्त होती है तो ऐसा इश्परिय बज़ेट बनावो जो विश्पु की हर आत्मा आपु द्वारा कुछ ना कुछ प्राप्ति करके आपके गुणगान करें सबी को कुछ ना कुछ देना यी हैं चाहे मुक्ती दो चाहे जीवन मुक्ती दो इश्परिय बज़ेट बनाकर सर्व शक्तियों की बज़त कर हर आत्मा को देते रहो इश्परिय बज़ेट बनाकर सर्व शक्तियों की बच़त कर जमा करो और जमा हुई शक्तियों द्वारा सर्व आत्माओं को विकारी पन से दुख अशांती से मुक्त करो श्लोगन शुद्ध संकल्पोंक अपने जीवन का अनुमोल कजाना बनालो तो माला माल बंजाएंगे अच्छा ओम शांती